मंतरी मीना सिहने एक बार फिर से पाले नगर को बड़ी सौगात दी है जहां मंतरी मीना सिहने उमरिया जिले के पालित सामुदाइक स्वास्थ केंद्रु को अश्वास्थ करते हुए मंत्री मीना से हम भाबुक नजर आई इस दोरान उन्होंने क्षित्र की जुनता को आश्वास्त करते हुए कहा कि स्वास्त सेवा में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी अगर कुछ है जैसे लोग अगर पीडित होते हैं तो कहीं किसी को बाहर जाना होगा तो गाड़ी बराबर सभी के काम आएगी और इस छेतर के लिए पाली शहर और ग्रामीड के लिए एक बहुत अच्छी सुगधा हो गई है पर मेरा तो यह कहना है कि गाड़ी की जरूरत ही क्यों पड़े लोग बीमार ही क्यों पड़े पर कहते ना कि होनी को कोई नहीं जानता तो ऐसी स्थिति में लोगों के आने ज जाने की बात हो चाहे जबलपूर जाने की बात हो तो लोग ठीक तर ऐसे पहुँच पाएंगे और उनका इलाज अच्छे से हो सके ऐसी प्रात्मा प्रात्मा नहीं मैं तो जब से इस चेतर की विधायक हुई हूँ आज सरकार में हूँ मैं जब से लगातार प्रयास करती र मैं फ़ारमी नहीं भर रहा है कि हम उनकी भरती कर सकें और उनको हम डाक्टर बना की अपने सामदाई moss Centre या प्रात्मिक रही है कोई मिडशेतर क्राम करने कं करने तैयार नहीं Cape Smith Riis अगर पाली बीड़ार का परिश्याद मि हुप्ली कोई के यहां भी नहीं आना चाहें तो remember हलसा रहता हैं मैं तो झब भी मनम क्तर्श Васी सर नहीं मिलती हुए था हमारे यहां डाक्टर बढ़ाईए तो अभी जैसे सीमेचो साब बता रहते कि कुछ है डाक्टरों की पदस्था अपना हुई है और आप सब के सामने मैंने मांग भी रखी है कि सबता है में अगर दो दिन भी यहां से मरिया से आके डाक्टर बैठेंगे तो काफी लोगों का अच्छा इलाज हो सकेगा ऐसा मैं मानती हूँ तो डाक्ट साब से मैं और भी बात करूँगी जेला कलेक्टर से भी बात करूँगी कि कुछ दिन के लिए यहां पाली की स्युक्रिती दे वो कारिक्र में प्रमकुरूप से वरिष्ट चिकत्सक डॉक्टर एस के नामदेव भाजपानिता सर्जू अगरवाल प्रकाश पाडिवाल बाहत्दोर सेहं सांसत प्रतिनिधी दीपक दासमित सभी पारशत नगर के गंडमान नागरिस सहित बीजेपी कारिकरता उपस्तित रह उमरिया से अमपी नियूस के लिए मनु उपाध्याय की रिपूर्ट